हेलो यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आप लोगों का आज के नए वीडियो में। तो दोस्तों, अभी मैं आ चुका हूं अपने मिर्च के खेत में। आप लोग पीछे देख रहे होंगे, मेरे साइड मेरा मिर्च का खेत दिख रहा होगा। तो दोस्तों, अभी मैं आया हूं आप लोगों को बताने कि मिर्च के पत्तियों में जो रोग होता है माइट्स और थ्रिप्स, उसका सबसे बेस्ट इलाज है क्या। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ कि माइट्स और थ्रिप्स होता क्या है। तो, तो स्क्रीन में देखिए दोस्तों, एक कुपोषित पौधा दिखा रहा हूँ मैं और एक स्वस्थ पौधा दिखा रहा हूँ। देख लीजिए दोस्तों, ये सब स्वस्थ पौधा है और ये है कुपोषित पौधा। इसमें देखिए दोस्तों क्या है अंतर, इसमें हो चुका है थ्रिप्स रोग। इसमें देख लीजिए पत्तियां जो हैं ऊपर के साइड मुड़ गई हैं। ये देखिए चम्मच के आकार का हो गया है पत्ती। ये देखिए, देख लीजिए दोस्तों, चम्मच के आकार का हो गया है, ऊपर के साइड पत्तियां मुड़ गई हैं। ये होता है थ्रिप्स रोग। और आप लोगों को माइट्स का भी एग्जाम्पल दे देता हूं मैं, आसपास में कहीं पर होगा ऐसा पौधा। और ये है दोस्तों, देख लीजिए, ये है माइट्स का एग्जाम्पल। ये देखिए दोस्तों, पत्ती कैसे पतला पतला हो चुका है, देख लीजिए स्क्रीन में, ये देखिए। और देखिए पौधे का आकार देखिए दोस्तों, बहुत ही छोटा हो गया है, कुपोषित हो गया है, पौधा बढ़ नहीं पा रहा है। इसी के बगल में एक स्वस्थ पौधा आप लोग देख लीजिए कितना बड़ा हो चुका है। और इसको देखिए तो दोस्तों, यही होता है माइट्स और थ्रिप्स। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को दिखा दिया हूँ कि माइट्स और थ्रिप्स क्या होता है और उसके लिए सबसे बेस्ट जो ड्रग होता है, जो दवाई होता है, वो क्या होता है, आप लोगों को चलिए दिखाता हूँ। और साथ में वो दवाई का छिड़काव भी करूँगा, आप लोगों को सब कुछ दिखाऊँगा आगे वीडियो में। लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो में अगर कुछ भी नया सीखने को मिलेगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को। दोस्तों, मैं पहुंच चुका हूं अपने टंकी के पास और आप लोग देख लीजिए मेरे नीचे एक टंकी है, इसमें मैं दवा का छिड़काव करता हूं इसी से। और इसके बगल में एक ढंका रखा हूं दोस्तों, इसमें पानी भर कर रखा हूं। ये मोटर के द्वारा इसमें पाइप आया है, पाइप से पानी भरा हूं दोस्तों। और इधर देख लीजिए एक बाल्टी है पानी भरने के लिए, इस टंकी में पानी भरने के लिए। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को दिखा देता हूं कि माइट्स और थ्रिप्स का सबसे बेस्ट जो दवा है वो कौन सा है और किस टाइप से वो काम करता है। चलिए आप लोगों को बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, माइट्स और थ्रिप्स से छुटकारा पाने के लिए जो बेस्ट ड्रग है वो आप लोगों को स्क्रीन के सामने मैं दिखा दे रहा हूँ। देख लीजिए दोस्तों, ये है, इसका नाम है चमत्कार mites thrips and leaf miner. देखिए दोस्तों, ये दोनों दवा को 25-25 एम एल मिलाकर टंकी में घोलना है दोस्तों। 15 लीटर वाले टंकी में 25-25 एम एल, यानी कि टोटल दोनों को 25-25 एम एल, यानी कि 50 एम एल दोनों को मिलाकर 15 लीटर वाले टंकी में घोलना है दोस्तों। ये वाले टंकी में आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ इसमें। तो दोस्तों, ये है एक डब्बा है 100 एम एल का, आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ मैं।
और इसका प्राइस आप लोगों को स्क्रीन में मैं दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों इतने रुपये में यह आता है दोनों कॉम्बो पैक। तो दोस्तों देख लीजिए, ये है, ध्यान से देख लीजिए, दोनों दवाएँ अलग अलग हैं दोस्तों, दोनों में फ़ोटो अलग अलग है, लेकिन दोनों का नाम तो सेम ही है, Chamatkar mites thrips and leaf miner, Chamatkar mites thrips and leaf miner, दोनों का सेम नाम है, लेकिन दोनों में फ़ोटो अलग अलग है, देख लीजिए। तो दोस्तों अभी दवा का घोल बनाकर 25-25 एम एल चमत्कार को मिलाकर मैं आ चुका हूं अपने खेत में। आप लोग देख लीजिए पीछे साइड देख लीजिए दोस्तों, ये सब मेरा खेत है यहाँ पर। तो पूरे एरिया में दवा का छिड़काव करना है दोस्तों, उसके बाद आप लोगों को दिखाऊँ। इसमें मैं दवा का छिड़काव करूँगा सारे पौधों में, तो पाँच छः दिन बाद आप लोगों को दिखाऊंगा कि क्या असर पड़ता है इस दवाई का पौधों में, आप लोगों को दिखाऊंगा। देख लीजिए दोस्तों, यही सब पौधा है, यही सबको आप लोगों को दिखाऊंगा मैं। आज से पाँच दिन बाद वीडियो बनाकर दिखाऊंगा कि क्या असर हुआ चमत्कार का, आप लोगों को दिखाऊंगा। तो दोस्तों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा लीजिए। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।